टोंक कोटा का ओपिनियन पोल का सर्वे जो है, डेटा जो है वो ये बता रहा है कि भारतीय जनता पार्टी इसमें तेरह सीटें जो है वो जीत सकती है। चौबीस में से तेरह सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत सकती है। ये प्लस टू है दो हज़ार अठारह की तुलना में, यानी दो का फायदा बीजेपी को। कांग्रेस ग्यारह सीटें जीत सकती है, ये एक सीट का नुकसान होगा पिछले चुनाव से, और अन्य को यहां कोई किसी सीट पर बढ़त दिख, नहीं दिख रही है, ये भी एक सीट का नुकसान होगा। तो यहां भी इस रीजन में आप देखिए, हालांकि बहुत गैप नहीं है दोनों के बीच में, लेकिन अपवर्ड ग्राफ भाजपा का दिखाई दे रहा है, वो भी नंबर एक पार्टी इस रीजन में बन रही है, बेहतर भी कर रही है, और कांग्रेस नीचे जा रही है दो हज़ार अठारह से, ये बड़ा क्लियर है। टोंक कोटा मैंने बात की आपसे, तो इसमें दो बड़े नाम शामिल हैं दो शहरों के, टोंक और कोटा, और इसके अलावा यहाँ सवाई माधो माधोपुर भी आता है, झालावाड़ बारह भी आता है। तो यहाँ इस लिहाज से बड़े नेताओं की अगर आप बात करेंगे तो इसमें यहाँ सचिन पायलट का दखल है बिल्कुल क्लियरली। कोटा तो हमारे जो लोकसभा के अध्यक्ष है ओम बिरला, वो यहां से आते हैं। शांति धारीवाल सीनियर लीडर हैं कांग्रेस पार्टी के, वो यहां से आते हैं, उनका टिकट फंसा हुआ है अभी भी। और ये सारे लोग जो हैं, इसके अलावा वसुंधरा राजे जो झालार पाटन से चुनाव लड़ती हैं, उनका भी इसी क्षेत्र में उनकी असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी बनती है, पड़ती है। तो आप देखिए बहुत सारे हैवीवेट्स जो हैं इन इलाकों में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। अब जिन जिनको टिकट मिलेगा वो बात अलग है। आप टैली देखें, बहत्तर सीटों का हमने आपको सर्वे दिखाया, और इन बहत्तर में से भारतीय जनता पार्टी इकतालीस, कांग्रेस पार्टी दस, अन्य एक, ग्यारह सीटों के गैप के साथ जो है आगे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। अब अब मैं चाहूंगा कि एक बार फिर संजीव जी के पास चला जाए। आ, संजीव जी, जयपुर, धौलपुर, टोंक, कोटा, सारे बड़े चेहरे, वसुंधरा राजे, गजे, राज्यवर्धन राठौड़, सचिन पायलट, सबका दबदबा, ओम बिरला साहब, और लीड में दिखा रही दिख रही है हमको भाजपा।
देखिए, हम बात वापस जयपुर से ही शुरू करते हैं क्योंकि कोटा, झालावाड़, टोंक ये एरिया में लगभग लास्ट टाइम जैसी सिचुएशन है। दो सीट का फायदा हो रहा है बीजेपी को, एक सीट का कांग्रेस को नुकसान हो रहा है, कोई इतना बड़ा अंतर नहीं है। लेकिन जयपुर या ढूंढाड़ रीजन या पूर्वी राजस्थान, अगर हम भरतपुर धौलपुर को जोड़ते हैं तो ये रीजन में बीजेपी की जो बढ़त हो रही है ये बहुत एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अब इसके दो तीन कारण है। एक तो शहरी मतदाता अमूमन बीजेपी के साथ रहा है, लेकिन चूंकि 2018 में वो ट्रेंड था कि सरकार बदलती है हर पांच साल में, तो जयपुर शहर का भी वोटर का एक बड़ा तबका कांग्रेस के साथ गया था। पूर्वी राजस्थान में जो सबसे दो इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण कास्ट्स हैं जाट्स के अलावा, वो है गुजर और मीना की। और पिछली बार कुछ ऐसे समीकरण बन गए थे क्योंकि पायलट को भी उसके सपोर्टर मुख्यमंत्री की तरह देख रहे थे, तो गुजर मीना एक हो गए थे। किरोड़ी लाल मीना जो अब की बार सवाई माधोपुर से बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं, सांसद हैं, विधायक का चुनाव लड़ रहे हैं, उनकी री एंट्री हुई थी पिछले चुनाव से पहले बीजेपी में, लेकिन वो उतना असर नहीं डाल पाए। बड़े मीना नेता हैं, लेकिन मीना जुड़े नहीं बीजेपी के साथ। तो मीना और गुजर जो ट्रेडिशनली एंटेगनिस्टिक है, एक दूसरे के विरोध में वोट डालते हैं, वो कई कारणों से, एक, एक तो किरोड़ी लाल की आ, लैक ऑफ, मतलब उसको पूरी तरह आइडेंटिफाई नहीं कर पाए बीजेपी के साथ उनके समर्थक। गुजरों में जबरदस्त उत्साह कि हमारा नेता सचिन पायलट चीफ मिनिस्टर बन सकता है, तो ये गुजर मीना की कॉम्बिनेशन ने पूर्वी राजस्थान में जबरदस्त बढ़त दिलाई। और वही अगर बढ़त इस बार कमजोर होती हुई दिख रही है, क्योंकि सचिन पायलट के साथ जिस तरह का बर्ताव हुआ पांच साल तक, एक वो कई बार बनते बनते चूके, उनको कई बार हाशिए पे लिया गया, वो एक कांग्रेस से मतलब अभी तक पूरी तरह सहज नहीं हुए अशोक गहलोत और सचिन पायलट।
जी।
हालांकि कल की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस दोनों की हुई हैं, दौसा में सचिन की और दिल्ली में गहलोत साहब की, दोनों ने बड़ी भाईचारे प्रेम की बातें की, लेकिन वो लोग उसको गले नहीं नहीं उतर रही हैं अभी लोगों के।
जी।
तो वो अगर गुजर वोट टूटता है, प्लस मीना वोट किरोड़ी के साथ वापस जाता है और शहरी वोट जयपुर का वापस बीजेपी की तरफ जाता है। अब दिया कुमारी का आपने नाम लिया जो राजसमंद से सांसद थी, लेकिन अब जयपुर से विद्याधर नगर से चुनाव लड़ रही हैं। हालांकि भैरव सिंह जी के दामाद का टिकट कटा है उनके चक्कर में। इकतालीस में से एकमात्र ऐसी सीट जिसपे विनिंग कैंडिडेट को रीनॉमिनेट नहीं किया गया, तीन बार के जीते हुए नरपत सिंह राजवी की जगह दिया कुमारी को लाया गया।
जी।
तो ये सारे फैक्टर्स जो ढूंढाड़ रीजन के हैं, जो बीजेपी को बढ़त दिला रहे हैं, वो बहुत अहम होंगे जो आपकी फाइनल टैली आएगी।
ऐसा लगता है सर्वे में वो रिफ्लेक्ट हो रहा है।
और एक और फैक्टर बहुत बड़ा है जी, आगे बताएंगे, चलिए।
ठीक।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।